नमस्कार साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल SP study point पर मैं सुनूँ आप सभी दोस्तों का हार्दी स्वागत करता हूँ दोस्तों आज चीज क्लास में हम डिस्कस करेंगे B.S.E. third semester chemistry chemistry दोस्तों इसके पहले third semester का syllabus मनें डिस्कस कर दिया था कि third semester में chemistry में आपको क्या पढ़ना है और introduction class भी हो गई थी यानि कि जिसने मने बता दिया था कि आपको first unit के अंतराल क्या पढ़ना है तो आज हम class start कर रहे हैं यह आज chemistry की second class होगी दूसरी class होगी दोस्तों तो third semester में जो पुर्दार तरीके से सबी लोग class को share कर दीजिए जो भी मारे चैनल पर नए आए हैं वह भाई बंदू प्लीस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेजिएगा दोस्तों यह class आपको नई सिच्छानीत के तहा संचालित की जा रही है यानि कि एनीपी जो लागू हुआ है उ फिजिक्स की टाइमिंग है जो सेकंड समेस्टर में थी रोज रात आठ बजे आपको कैमेस्ट्री की class मिलेगी नौ बजे आपको physics की class मिलेगी और बोटनी और जो जो जी की क्लास की टाइमिंग मौर्निंग में जो है रखेंगे तो आप लोग का अगर कोई confusion है टाइमिंग तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा चले दोस्तों क्लास को स्टार्ट करते हैं तो थार्ड समेस्टर में जो आपकी पहली यूनिट है दोस्तों उसका नाम है केमकल काइनेटिक्स जिसमें हमने इंट्रोडेक्शन क्लास आपको दे दी थी जितने हमने आप लोग को बता दिया था कि केमकल कानेटिक्स में आपको पढ़ना क्या है तो केमकल कानेटिक्स अखिर में होता क्या है सबसे पहले इस बात को समझ लेते हैं दोस्तों फिजिकल केमेस्ट्री की वह साखा जो रेट आप रियक्शन के साथ दिल करती है उसी को क्या कहते हैं उसी को केमकल कानेटिक्स कहते हैं यानि कि जो केमकल कानेटिक्स है दोस्तों वह बिबिन फैट्स तो क्लियर करती है पहला फैट्स जो रहेगा आपका फैट्स जो है रेट आप रियक्शन दूसरा आपको इसके अंतरगत पढ़ना है इफ्ट आप कंसंटेशन जिसमें टंप्रेचर देखेंगे प्रेशर पढ़ेंगे फिर आप मेकेनिजम आप रियक्शन पढइगे तो केमकल करेंटिक्स क्या है आपको पता चले चल्या किया आप वहोत क्यूंठ बहुत मैच्मूर दोस्तों रेंट रिकशन पढ़ना है बहुत important है तो चलिए heading डाल दीजिए rate up reaction rate up reaction क्या होता है तो दोस्तों rate up reaction आखिर में हम find क्यों करते हैं इसे हम ROR भी कहते हैं तो आप ROR भी लिख सकते है rate up reaction को ठीक है तो किसी भी चीज की speed या किसी भी चीज की speed या किसी भी चीज का rate कितना तेजी से हो रहा है यही बताता है rate up reaction ठीक है क्या बताता है किसी भी कोई भी चीज है ठीक है उसकी speed कितनी है उसकी speed कितनी है वह चीज कितनी तेजी से हो रही है वह कितनी तेजी से हो रही है यही बताता है आपका rate up reaction तो आप लिख सकते हैं change in concentration of reaction और प्रोडेक्ट बित्र स्पेक्ट कें तरीका रोडियक्षन और स्पिश्शन आप जया इतना आप नोट कर लेजिए तो आप इतनी बात समझ खें कि ततों खोता किया किसी भी चीज की स्पीड और कोई भी प्रोडेक्ट है वो कितनी तेजी से हो रहा है या की कंसेंटेशन आप रियक्षण जितनी तेजी से से आप रियक्षर रहा है या इसी बढ़ने और घटने की speed को यही जो है बढ़ने और घटने का जो स्पीड है यही rate-up reaction है इसी का अंतरगत का आता है rate-up reaction आता है तो आप लिख सकते है rate-up reaction को exchange in concentration of reactant और product यहां reaction नहीं होगा तो reactant होगा वित respect टू time ठीक है तो इतनी बात सुन में आगी अब इसके अंतरगत देखे अब इसमें आपको सुन में आ गया कि ये rate up reaction क्या है अब हम rate up reaction किसका निकालेंगे ये भी तो जानना जरूरी है तो इसके लिए हमने चूच किया very fast reaction अब very fast reaction ले लेते हैं जैसे कि ionic reaction जो होते हो very fast reaction होते हैं ठीक है हम example ले लेते हैं एक example हमने ले लिया कौन सा ले लिया यहाँ पर हमने ले लिया NACL plus NACL plus A-G-N-O-3 A-G-N-O-3 ठीक है तो अब इसमें क्या हो रहा है कि इस reaction में अगर हम इसको balance करें तो हम इसे लख सकते हैं NA-N-O-3 और A-G-C-L लख सकते हैं अब इसमें देखें इसमें 9 second का time लग रहा है बहुत ही कम समय में यानि की very fast बहुत तेज से आए ऋपहुत तेजी से हो जाते हैं तो ऐसे re बीएक्शन होगे जैसे आयनिक रियक्शन होdar एक बर फिर से मैं देगे इसाओँ और अभी विल से NaCl plus AgNo3 अब इसको जैसे ही balance करेंगे तो आप यहाँ पलिख सकते है NaNo3 plus AgCl ठीक है तो इसमें जो timing लगा है वो बहुत ही कम समय में हो जा रहा है यह reaction ठीक है तो जब nanosecond में कोई भी compound या कोई भी reaction हो रहा है तो यह आई एकर क्षिन का रेड़् आप रेक्शन नहीं ग्याद कर पाएंगे अब हम तो इस पर लिख जांगे कि रेट आप रेक्षन के ना determined यह इस परकार के reaction का रेट आप रेक्षन नहीं निकाला जा सकता है है अब दूसरा ले जैते हैं holy resource ब स्साइब Спस्वाइल अएक्षान आप आ idiots ब्सूंहीं जीसे होने में वाई एक साल भी लग जाए एक मंथ लग जाए ठीक जैसे और कुछ लोग सोच रहे हैं उसको दिया जाए कैसे दिया जाए इसमें क्या हो टाइमिंग लग रहा है बहुत ही लंभे समय तक खाल सके ले जा रहे हैं उसको ठीक है तो यह प्रक्रिया हो रही है यह बेरी slow reaction के अंतरगत आता है तो very slow reaction का भी rate आप reaction नहीं find करेंगे जैसे rate of reaction किसका निकालता है किसी भी factory में किसी product का ही rate of reaction निकलता है तो आप कोई भी product का rate of reaction निकालना है तो आप उसे एक साल के लिए थोड़ी टाल देंगे यानि कि इस प्रकार का reaction रस्टिंग आप iron take a year a month में जो complete हो उसका भी rate आप reaction नहीं निकल सकता तो यह दोनों कैंसिल होगे very slow और very fast अब जो आपका है दूसरा reaction यानि third reaction जो है दोस्तों वह है moderate rate of reaction moderate rate of reaction जैसे कि molecular reaction क्यों जाएगा molecular reaction चलिए इसको हम discuss करते हैं इसी पर आपका पूरा चेप्टर बेस है अब moderate reaction ऐसे रेक्षन होते हैं दोस्तों जिनकी speed ना तो बहुत तेज होती है और ना ही बहुत धीरे होती है तो ऐसे reaction का हम rate of reaction यानि आर ओ आर फाइंड करते हैं पूरा आपका चेप्टर इसी पर बेस है यानि की moderate rate of reaction moderate rate of reaction के अंतरगत कौन से आते हैं molecular reaction molecular reaction का example जैसे ले लेते हैं N2 3H2 तो यह जो हो जाएगा यह हो जाएगा 2NH3 यह क्या है वह यह है molecular reaction ठीक है तो इसमें क्या हो रहा है कि यह जो विकिरिया है इसमें केवल कुछ वक्त लग रहे है ना तो यह बहुत यह तो हैने कि एक साल बाद हो रही है एक महीने में लग रही है जाने कि अब लगबग लबग 10 मिनाट या 5 मिनाट के समय के अंतराल में अगर कोई reaction हो रहा है तो moderate reaction क्या है moderate reaction moderate reaction होता क्या है ऐसा reaction जिनकी speed जो होगी वो ना तो बहुत तेज होगी और ना ही बहुत धीरे होगी इसी का हम निकालते हैं rate of reaction इसी पर आपका पूरा chapter base है तो अब हम moderate reaction निकालेंगे कैसे आपको पता चले कि इसमें क्या हो रहा है जैसे कि हम ले लिए थे क्या ले लिए वह या एनट ऊ तो आप देखें एन ट्रिपल वाण एन प्लस ह से एच ठीक है अब जो यह नज्ट्री है तो यहां पर आपका हो जाएगा यहां पर अब इसमें से यहां पर क्या हो रहा है? यहां पर bond break हो रहे हैं किया हो रहे हैं bond break हो रहे हैं लेकिन यहां पर आप देखेंगे NH3 में तो यहां bond का formation हो रहा है पर और यहां था है तो यही rate up reaction है अब rate up reaction को हम define किस प्रकार से करेंगे तो rate up reaction may be defined as the change in concentration of any one of reactant or product यहां पर reactant होगा दोस्तों, reactant or product per unit time are called rate of reaction, तमझे इतनी बार चलिए, अब example ले लेते हैं जैसा कि हमने example ले लिया, कौन सा example ले लिया, PCL5 PCL5 तो PCL3 प्लस PCL2, अब इसको हम rate of reaction में किस प्रकार से लिखेंगे ROR में, तो इसमें आपको पता है दोस्तों कि rate of reaction को किस प्रकार से लिखते हैं सबसे पहले तो यह जान लिजिए, कैसे लिखते हैं, चलिए जल्दी से बता दीजिए, जिनको भी पता है तो आप लिख सकते हैं कि decreasing in concentration of PCL5, ठीक है, decreasing in concentration of PCL5 upon time taken और यहाँ पर क्या हो जाएगा, increasing, यानि increase हो रहा है न, product, देखे, product क्या हो रहा, concentration, आप जो reactant होगा, reactant आप product क्या होगा, reactant क्या करेगा, इसमें घटेगा लेकिन वहीं पर अगर product की बात करेंगे, तो product क्या करेगा, product बढ़ेगा, किसके साथ, time taken, यानि कि एक कुछ second with respect to time ही तो रहेगा, ठीक है, तो यह हो जाएगा, इसका reaction, अब किस प्रकार से लिखते हैं, मैं देखते हैं, rate up reaction को हम लिख सेकते हैं, किस प्रकार से, जैसे कि म हमने दे दिया, PCL5, यहां पर हो जाएगा, PCL3 प्लस CL2, अब यहां पर हमें rate up reaction लिखना है, तो आप लिखेंगे, डल, PCL5 अपान डल टी, कोल टू, प्लस, यहां पर product, जब भी reactant की बात करें, तो reactant की जो value होगी, माइनस में होगी, क्योंकि reactant तो घटेगा, और increase क्या कर प्लस में ही तो आएगा, माइनस तो आएगा नहीं, तो यह हो गया, आपका reactant, और यह हो गया, आपका product, product में आपने क्या लिखा, PCL3 लिखा, और आपका पूरा reactant क्या था, PCL5 था, तो यहां पर क्या हो रहा है, कि rate up object रहे हैं ना, इसमें क्या, अभी मैंने आप लोग को क्या बताया था, कि rate up reaction, may be defined as change in concentration in any one of the reactant, ठीक है, तो rate up reactant, यहां पर क्या हो रहा है, घट रहा है, और rate up product क्या हो रहा है, बढ़ा रहा है, यही तो है, अब बढ़ कैसे रहा है, कि जब मैंने आपको यहां पर बताया कि PCL5 यह आपका हो गया, ठीक है, अब इसको हमने क्य कि इसका rate up reaction निकाला, तो यहां पर हो जाएगा, PCL3 प्लस CL2, तो PCL3 यहां पर rate up reaction बढ़ रहा है, तो यह हो जाएगा, पॉस्टिम में आ जाएगा, तो इस प्रकार से rate up reaction लिखते हैं, आगे देख लिखते हैं, अब आगे किस प्रकार से लिखेंगे, लिखेंगे क्या, decreases in concentration of PCL5, time taken, और फिर लिखेंगे, increasing in the concentration of reaction of PCL3, time taken, यही लिखने का इसका तरीका है, अब हम यूनिट की बात कर लेते हैं, rate up reaction की unit क्या होती है, यूनिट आप RORN, rate up reaction, तो rate up reaction को किस प्रकार से हम फाइंड करते हैं, जल्दी से बताएगा, सभी लोग इसकी unit क्या होगी, जल बताईए, तो यहां पर हो जाएगा concentration upon time, ठीक है, तो concentration को हम किस से robotics कर देंगते हैं, यहांपर concentration की अगर बात हो, तो यहांपर किस में होते हैं, मौल में होता है, तो क्या हो जाएगा, मौल प्रत लीटर हो जाएगा, ठीक है, तो यह आपका निकल के आएगा, अगर आप Совünf क अगर बात किरा जाए और और की यूनिट तो और की यूनिट जो होती है वह थिया मोल लीटर इनवर्स सेकेंड इनवर्स यही है यूनिट इसकी ठीक है तो इतनी बात सब्सक्राइब चलिए आगे बढ़ते हैं अब अब डिसक्स करते हैं एक्सप्रेशन ऑफडरेट आप रे प्रोड़क्ट जो होगा कंसेंटेशना प्रोड़क्ट किस प्रकार से बढ़ेगा उसको हम किस प्रकार से रियक्शन के मोड में लिखेंगे तो हैडिंग डाल दीजिए expression of the rate of reaction लिखेंगे the rate of reaction is charging continuously through the course of the reaction therefore the rate of reaction at any particular constant time dt ठीक है तो constant instant time है वो क्या हो जाएगा dt हो जाएगा सपोस करिए dx is the small dx is the small change in concentration any one of the reactant or product during a small interval time dt ठीक है तो आप समझ के कि जैसे हमने ले लिया कि एक सपोस्ट डी एक्स जो है वो इसमाल चेंज है किसमें concentration आप वो नी ओनली वन reactant और प्रोड़क्ट तो इसमें जो इसमाल एंटरवल आप टाइम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा dt हो जाएगा तो हम और और को किस प्रकार से लिख सकते हैं डी एक्स अपार डी टी के मोड में लिख सकते हैं कैसे लिखते हैं चलिए आगे देखते हैं ओके तो दर रेट आप रियक्शन इसको आपको अगर लिखना है तो आप किस प्रकार से लिखेंगे अब मैं आपको बताता हूं लिखने का तरीका कैसे लिखेंगे इसका जो फॉर्मूला अब यहां पर मनें सुझाएगा यहां पर हो रही किसकी बात यह क्या है यह रीक्टन्ट है और यह प्रोडक्ट लेटряंं तो रियक्टन्ट क्या हो जाएगा रियक्टन्ट का मान हमीशा निगेटिफ होता है तो यहाँ पर हो जाएगा डियल एपान डिल टी इककोल टू फिर माइनस वन अपान यहां पर वन अपान वन होगा क्योंकि यह नहीं दिया गया वन अपान वन हो जाएगा यहां पर हो जाएगा डेल भी अपान डेल टी ठीक है इसी प्रकार से अगर हम प्रोड़क्ट लिखें तो प्रोड़क्ट इंक्रीस हो रहा है तो यहा अगे देखते हैं average rate of reaction average rate of reaction किस प्रकार से हम discuss करेंगे जैसे हमने देदिया 2A plus 3B ठीक है gives out 4C दे दिया तो इसको आप rate of reaction किस प्रकार से इसका लिखेंगे तो आप सबको पता है rate of reaction जो होगा rate of reaction क्या हो जाएगा माइनस मरेगा और product क्या रहेगा प्लस में रहेगा तो यहां पर देखिए वह हो जाएगा one upon two del a upon del t equal to minus one upon three del b upon del t equal to अब यहां पर आगया product product क्या हो जाएगा हमेशा increasing में रहेगा one upon four del c upon del t इस प्रकार से आप इसे लिख सकते हैं दूसरा कर ले देते हैं 3x plus y without z, तो इसको आप कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे, minus 1 upon 3 del x upon del t equal to minus del y upon del t और यहाँ पर z है, वो positive में रहेगा, plus 1 upon 1 del z upon del t, इस प्रकार से आप इसको rate आप reaction को लिखेंगे, तो दोस्तों rate आप reaction किस प्रकार से लिखते हैं, वो आपको पता चल गया, ROR, जैसे कि मैं आप से कोई भी दे दूँ, कोई भी reaction दे दूँ, मैंने दे दिया कि A plus Q gives out P plus Q, अब इसका rate आप reaction लिखेंगे, तो यह क्या हो जाएगा, rate आप reactant हो जाएगा, यह rate आप product हो जाएगा रियक्टियंड क्या होता है, हमेशा निगेटिम में रहेगा, और जो आपका product होगा, वो positive में रहेगा, ठीक है, तो इसके मादिम से आप निकाल सकते हैं, तो rate आप reaction किसका निकलता है, आप सब को पता है rate आप reaction किसका निकलता है, very fast reaction का तो होगा नहीं, और ना ही very slow reaction का होगा, जो rate आप reaction निकलेगा, वो moderate rate आप reaction का find होगा, इसी पर आपका पूरा chapter देशते हैं, तो rate आप reaction क्या होते हैं, आप सभी लोग समझ गए है, इसका definition क्या है, मैंने बता दिया है, ठीक है, तो clearly हमने rate आप reaction को अच्छे से discuss कर लिया, आप हमारा जो next topic है दोस्तों, वो ह है, measurement आप rate आप reaction, इसके बाद में हम graph के माध्यम से देखेंगे कि किस प्रकार से हम इसका graph plot करेंगे, किस प्रकार से हम इसका rate आप reaction Post find करेंगे, और किस प्रकार से factor affecting rate up reaction जो विभिन कारक है rate up reaction को प्रभावित करने वाले उनको हम discuss करेंगे ठीक है तो आज किस class में rate up reaction का हमने topic कबर किया है next class में जो आपका class होगा दोस्तों वो होगा factor affecting rate up reaction को लेकर ठीक है तो आज ही class के बारे में आपकी क्या रहा है सभी लोग comment के माधन से comment करके जरूर बताएगा दूसरी बात दोस्तों इसका पीडियप आपको telegram channel पर दे दिया जाएगा पीडियप आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं बाकी जो notes होगा मैं अक्योर और क्योर facts बताते चलना हूँ जो important है बाकी complete notes आप लोग को telegram channel पर handwritten notes मिलता रहेगा ठीक है तो आज किस class को जोरदार तरिके से सभी लोग share करिएगा वीडियो को like करिएगा और जो भी मारे channel पर नए आए है channel को subscribe जरूर करिएगा जोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं next class में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत